ग्रेटर नोएडा में बसे एक छोटे से गांव सुनपुरा में सन 2016 से संचालित है संस्थानम अभय दानम, एक ऐसी संस्था जिसमें मूक प्राणी एवं असहाय पशु पक्षियों के पालन पोषण से लेकर चिकित्सा तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। संस्था में उपस्थित चिकित्सक एवं अन्य सदस्य दिल्ली एनसीआर एवं अनेक क्षेत्रों से 24 घंटे असहाय पशु पक्षियों का रेस्क्यू कर जीवन दान देने का नेक कार्य कर रहे हैं। संस्था में ज्ञान दानम गुरुकुल भी चलाया जा रहा है, जहां छोटे बच्चों को लौकिक शिक्षा के साथ जैन धर्म एवं जीवन उपयोगी संस्कार भी दिए जा रहे हैं। शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों के रहने एवं खाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इनके साथ ही संस्थान में औषधानम आयुर्वेदिक एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में चिकित्सकों के परामर्श से लोगों का उपचार निःशुल्क किया जाता है। संस्था में हथकरघा एवं हस्तशिल्प प्रशिक्षण केंद्र भी संचालित है, जिसमें युवाओं को विभिन्न कलाओं का निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। सन 2017 में इस परिसर में श्री दिगंबर जैन मंदिर की स्थापना भी की गई, जहां अरिहंतगिरी तमिलनाडु से लाई गई मूलनायक भगवान शांतिनाथ की मनोहारी प्रतिमा लगभग 500 वर्ष प्राचीन है। प्रतिमा इतनी निराली है कि हर कोई इन पर मोहित हो जाता है। मंदिर जी में प्रतिदिन प्रभु का अभिषेक, शांति धारा एवं पूजन होता है। वर्तमान में पशुजन्य दुग्ध पदार्थ क्रूरता मुक्त न होने के कारण यहाँ अभिषेक हेतु वनस्पतिजन्य विकल्पों जैसे कि नारियल जल, पुष्प एवं फलों के रसों का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र पर हस्तलिखित पांडुलिपि संग्रहालय, जैन वीगन ऑर्गेनिक भोजनालय, गुरुकुल निर्माण का कार्य निरंतर चल रहा है। यदि आप भी ऐसे मनमोहक स्थान संस्थानम अभयदानम के किसी भी कार्य एवं क्षेत्र में सहयोग देना चाहते हैं तो संपर्क करें nine eight six eight three five six nine four six, nine three two nine three double two zero four zero. Acharya Shri Uma Swami विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले।
अगले सूत्र में इसी अध्याय में हम एक शब्द पढ़ेंगे, विग्रह गति। यानी कि अभी मान लीजिए यहां पर कोई व्यक्ति बैठा है, उसका मरण आ गया। मरण आते ही अब उससे पहले उसका पूर्व जन्मों के इस जन्म के उसके कर्मों की वजह से कंफर्म हो गया कि भाई वो उस स्थान पर उत्पन्न होने वाला है दूसरे जीव की पर्याय में। मनुष्य गति से गया और कहां जाने वाला है? एक इंद्रिय पर्याय में मान लीजिए जाने वाला है। और एक इंद्रिय पर्याय में भी जाने कहां वाला है? जल का जीव बनने वाला है। तो अब जो है अभी बना नहीं है, अभी पैदा नहीं हुआ, कुछ क्षण पहले क्या बोला जाएगा? जल जीव, यानी कि जल में उत्पन्न होने वाला जीव, अभी उत्पन्न नहीं हुआ है ना। जैसे कि मनुष्य की गति में पहुंचना है किसी जीव को किसी दूसरी गति से, अभी रास्ते में है, आया नहीं है, मरने के कुछ समय बाद उसका दूसरी पर्याय में जन्म होता है। वो हम विग्रह गति में इसी अध्याय में आगे पढ़ेंगे कि एक दो तीन चार, मैक्सिमम चार समय के अंदर वो जीव दूसरी पर्याय में उत्पन्न हो जाता है। समय समय की, समय क्या होता है? सेकंड का भी असंख्यात्मा भाग है, काल की सूक्ष्मतम इकाई है, यानी कि एक सेकंड से भी बहुत कम समय में जीव एक पर्याय से मृत्यु को प्राप्त करके दूसरी पर्याय में जन्म ले लेता है। उसकी जो बीच का सेकंड के भी जो बहुत सूक्ष्म भाग है उसको कौन सी गति बोलते हैं? विग्रह गति। इसी अध्याय में आगे के सूत्र में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। तो जब ये जो जीव है अभी जल में उत्पन्न नहीं हुआ, विग्रह गति में है, रास्ते में है, तो उसको क्या बोलेंगे? जल जीव, विग्रह गति में है ना। अभी अंतर मुहूर्त में, यानी कि एक मुहूर्त से कम समय में उसको वहां पर उत्पन्न होना है। अंतर मुहूर्त में जो आत्मा जल में जन्म लेने आ रही है, अभी विग्रह गति में है, अंतर मुहूर्त में जो आत्मा जल में जन्म लेने आ रही है, विग्रह गति माने अभी रास्ते में है, अभी अपने पुरानी गति से चल चुकी है और यहां पहुंचने वाली है। अब जो ये जल कायिक वर्ड आ रहा है, अब ये जल कायिक क्या है? जल कायिक माने अब उसने जन्म ले लिया, वहां जल पर पहुंच गई, तो अब उसकी जो जल है वही काया बन गई। जल कायिक माने काया बन गई, शरीर, शरीर माने काया। अब उस आत्मा ने जल में जन्म ले लिया। जब उस आत्मा ने जल में जन्म ले लिया, तो उसे क्या बोलते हैं? जल कायिक जीव। यानी कि जो अनछना पानी है, जो ऐसा ही पानी है जो अभी पीने योग्य नहीं है, है ना। जैन धर्म के अनुसार जिस जल में अभी बहुत सारी आत्माएं पहुंच गई हैं, जिसमें विग्रह गति से आकर बहुत सारी जल कायिक जीवों ने जन्म ले लिया है। अब कौन सा पानी पी सकते हो? जल वाला। अब जल वाले पानी पे पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? उसको बॉयल करना पड़ेगा, पहले छानना पड़ेगा, फिर उसको उबालना पड़ेगा। तो आगे देखते हैं हम कि कौन सा पानी हम पी सकते हैं। एक शब्द आता है शास्त्रों में जल, दूसरा जल जीव, तीसरा जल कायिक जीव और चौथा अंतिम शब्द आता है जल काय। जरा जरा सा सा फर्क है। अब जब आप इतनी डिटेल में चीजें कर रहे हैं तो और अच्छे से कर लें, जिससे कि आगे आने वाला आपका भविष्य का कंफ्यूजन कम से कम हो जाए। अगला शब्द क्या है? जल काय। जल काय। अब जब उस जल को हमने क्या किया, छानने के बाद उबाल लिया, है ना, उस जल को छानने के बाद उबाल लिया, यानी कि अग्नि के संपर्क में लाके उसको गर्म कर दिया, तो क्या हो गया? अब जल जीव रहित हो गया, जिसको प्रासुक जल भी बोलते हैं। ठीक है, छानने के बाद अब इसमें जो नोट है इंपॉर्टेंट, कि बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि छानने से एक इंद्रिय रहित हो गया, जल का एक जीव चले गए। जल का एक जीव छानने से नहीं जाते, वो तो इतने सूक्ष्म है कि कपड़े में कैसे पकड़ में आ जाएंगे, जब दिखाई ही नहीं दे रहे, इतने सूक्ष्म है ये जो सारे जीव हैं कि वो पुद्गल जो होता है उसको रोक नहीं सकते। वो तो क्योंकि जल में उनकी काया बन गई, इसलिए कुछ समय के लिए जल में रुक गए। जो वायु का एक अग्नि कोई से भी ये जो एक इंद्रिय जीव है वो इतने सूक्ष्म है कि ये जो दीवार है ये उसे रोक नहीं पाएगी, ये जहां मर्जी इसमें से आर पार निकल जाएंगे।
है ना, वो कहीं से भी निकल जाते हैं, इतने सूक्ष्म होते हैं, उनको कोई भी नहीं रोक पाता, कोई बंधन नहीं दे पाता, है ना। वो अपने आप अपने धर्म और अधर्म द्रव्य की वजह से उनका नियति ऐसी होगी कि रुकना होगा तो रुक जाएंगे, नहीं तो वो कहीं से भी आर पार निकल जाते हैं। तो कपड़े से छन्ने से जल का एक जीव नहीं रुक सकते। कौन से जीव रोकते हैं हम छन्ने से? जो हम कपड़ा लगाते हैं छानने के लिए, जल को छानते हैं तो कौन से जीव रुकेंगे? मात्र त्रस जीव, यानी कि दो इंद्रिय से चार इंद्रिय तक के कोई जीव हैं, है ना। पंचेंद्रिय तो हमें वो तो बड़े ही हो जाएंगे, तो दो से चार इंद्रिय तक के जीव जो भले हमें दिखाई दें या ना दिखाई दें, जल को छानने से त्रस जीव यानी दो से जो इंद्रिय से बड़े जीव हैं, ये त्रस जीव तो आपके समझ में आ ही गया है। त्रस जीव जो हमारे एक इंद्रिय नहीं है, त्रस जीव अलग होते हैं। उबालने से कौन से अलग होते हैं बताइए? उबालने से जल का एक जीव अलग हो जाते हैं जो एक इंद्रिय हैं, जल का एक जीव अलग होते हैं। अब इसमें प्रश्न आता है कई लोगों का कि भाई उबालने से इतने सारे उसमें अनंत जीव थे तो उनको हमने मार दिया क्या, उनकी हिंसा हो गई क्या, है ना, हमने उनको नष्ट कर दिया क्या? तो इसका आचार्य महाराज कई जगह उदाहरणों में बताते हैं। छह डाला में भी पंडित दौलत राम जी ने वर्णन किया है कि जितनी देर में हमने एक सांस ली, इतनी देर में, एक सांस लेने मात्र की देर में जो एक इंद्रिय जीव हैं उनका अठारह बार जन्म मरण हो जाता है। तो कितनी सूक्ष्म उनकी आप समझिए, कितना उनको कष्ट है बार बार जन्म और मरण का। एक सांस में आठ दस बार, है ना, जितना हमने सांस लिया, श्वासोच्छ्वास छोड़ा, अठारह बार तो जन्म मरण हो गया। तो अब उसके उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि हो सकता है हमने उनको मारा ना हो, क्या किया, अब नए जीवों की उत्पत्ति नहीं हुई और जो पहले से जीव थे वो हमने चूंकि प्रासुक किया जल को, तो अब वो दोबारा उत्पन्न नहीं होंगे क्योंकि उसकी काया बदल दी। अब प्रासुक जल को शास्त्रों में आचार्यों ने बताया कि अड़तालीस मिनट में तो छानने के बाद आप पी सकते हो पानी को, जिससे कि उसमें त्रसजीव नहीं रहे। लेकिन जो मुनि महाराज इत्यादि हैं, महाव्रती इत्यादि हैं, या जिन्होंने अणुव्रत इत्यादि ले रखे हैं, उनका मात्र छानने से काम नहीं चलता। उसको आपको प्रासुक करना पड़ेगा, क्योंकि जल का एक जीवों की भी हिंसा कम से कम हो। छानने में जल का एक जीव रह जाते हैं, मात्र कौन से जीव अलग होते हैं? त्रस जीव अलग होते हैं। तो इसलिए फिर आके उल्लेख किया कि दोबारा से जल का एक जीव जो बताया आचार्यों ने, उन्होंने क्या बताया कि 24 घंटे तक की उसकी मर्यादा है, लेकिन उसका कलर चेंज हो जाना चाहिए। कुछ लोग उसमें लौंग के पाउडर के माध्यम से डालते हैं, साबुत लौंग से काम नहीं चलता, उसको आपको पाउडर बना के डालना पड़ता है। ऐसे ही सौंफ भी डाल सकते हैं, बहुत सारी अन्य अन्य चीजें हैं, उसको आपने पाउडर बना के डाल दिया तो उसकी पर्याय बदल गई। तो पर्याय बदलने से अब क्या होगा कि उसमें 24 घंटे तक यानी कि एक दिन तक क्या होगा, जल का एक जीवों की पुनः उत्पत्ति नहीं होती। तो हमें महाव्रती और गुणवतियों के लिए ध्यान रखना है कि उनका अभ्यास रहता है कि स्थावर जीवों की भी हिंसा कम से कम हो, और यहाँ पर क्या है कि दोबारा उनकी उत्पत्ति नहीं हो रही है। हम ये मान के चलते हैं कि हमने कोई हिंसा उसमें नहीं करी, जितनी सूक्ष्म हिंसा है इस शरीर की वजह से, इस पर्याय की वजह से, मोक्ष मार्ग पर जाने की वजह से, तो उतनी ही करी जाती है। हमारी हिंसा कम से कम हो, ये हमें ध्यान रखना है। अब आगे आपको समझ में जल, जल जीव, जल का एक जीव और जल काय। तो जल काय वाला जो है वो पानी पीने योग्य होता है, उससे आपको रोग इत्यादि भी कम से कम। छानने के बाद में जल को हमें पुनः जहां पर वो जीव थे उसी जल में हमें उसको साफ कर लेना चाहिए, जिससे कि हमें दिखाई भले ही नहीं दे रहे हैं त्रस जीव, लेकिन वो अब छन्ना मान लो सूख गया तो उसमें उनकी हिंसा ना हो, तो उसी जल में उस छन्ने को, कपड़े को हमें धो लेना चाहिए। तेरह सूत्र आपके कंप्लीट हो गए। स्थावर जीव कौन से? एक इंद्रिय जीवों को क्या बोलते हैं? स्थावर जीव बोलते हैं। कितने प्रकार के हैं? पांच प्रकार के हैं। कौन कौन से? पृथ्वी, ते, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, वनस्पति। त्रस जीव कौन से हैं? हाँ, स्थावर के अलावा जो भी बच गए। अब जल्दी से आप लोग बताइए, देवता त्रस जीव हैं या स्थावर जीव हैं? देवता त्रस जीव हैं। देवता त्र्यंच है कि नहीं है?
देवता त्र्यंच नहीं है। नरक कौन से जीव हैं? त्रस हैं, स्थावर हैं, नारकी त्रस जीव हैं। अब मनुष्य कौन से जीव हैं? त्रस है, स्थावर हैं? जल्दी बताइए। त्रस जीव हैं, बिल्कुल ठीक। तो मनुष्य भी त्रस हैं, देवता भी त्रस हैं और नारकी भी त्रस हैं। और दो से पांच इंद्रिय तक के सारे जीव त्रस जीव हैं। अभी आगे के सूत्र में आएगा कि एक नाली होती है जिसका नाम है त्रस नाली, तो उसका नाम ही त्रस नाली इसलिए पड़ा क्योंकि उसमें हम सारे की सारे, चाहे मनुष्य हैं, चाहे देवता हैं, चाहे नारकी हैं, या दो से पांच इंद्रिय तक के जीव हैं, वो मात्र त्रस नाली में ही रहते हैं, उसके बाहर नहीं जाते। तीन लोक में बीच में एक पूरी नाली बनी हुई है, नाड़ी भी बोलते हैं उसको और नाली भी बोलते हैं। तो वो नाम कैसे आया? वो इसी त्रस की वजह से आया कि त्रस जीव इस नाड़ी या नाली के बाहर नहीं जाते। कितनी बड़ी है, कितनी लंबी है, वो सब हम तीसरे अध्याय में पूरा बहुत डिटेल में पढ़ेंगे।
प्राकृतिक वातावरण में स्थित है। यहाँ बहुत सुंदर हसमुख प्रतिमा है। नेमिनाथ भगवान की, मुनीश्वर भगवान की, की दर्शन करके मन प्रफुल्लित हो जाता है। यहाँ पे गौशाला चल रही है, पशु पक्षियों के लिए प्राकृतिक वातावरण है और खाने की भी यहाँ उत्तम व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा लगा, बार बार आने का मन कर रहा है। तीर्थंकर लेनी आना चाहिए। सभी जैन बंधु यहाँ पधारे और दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ माने, धन्य माने।
नदी के अंदर से ये प्रतिमा निकली है, ये पूरा मंदिर नदी में से निकला है। आप सभी को यहाँ के दर्शन करने चाहिए और जरूर से आना चाहिए।
यहाँ पे गौशाला और हथकरघा का काम भी चलता है और बहुत ही अतिशयकारी प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, जिसको देखते ही मन ऐसा करता है कि बार बार यहाँ मंदिर आए और बार बार दर्शन करें।
प्रतिमा इतनी अतिशयशाली है कि दोबारा वापस मंदिर फिर दर्शन करने आए हम लोग।
आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले। प्रायोजक ज्ञानदानम गुरुकुल।